दक्षुन भारत के तमाम शहरों में एक सुन्दर सा शहर, बैंगलूरू लाखों लोगों के सपनों को साकार करने वाला सुन्दर शहर, बैंगलूरू इस बैंगलूरू में जहां एक तरफ ऐसी हस्तियां रहती हैं जो मशूर हैं, वहीं दूसरी तरफ कुख्यात भी रहते हैं, जिन में गैंग्स्टर्स का अपना ही खौफ है बैंगलूरू मतलब माँ, बैंगलूरू मतलब बाप, बैंगलूरू मतलब प्यार, बैंगलूरू मतलब गुंडा गर्दी, बैंगलूरू मतलब राजनीती, बैंगलूरू का मतलब घर्म खूल, बैंगलूरू के अंडर वर्ल्ड की किताब के सबसे पहले पेच पर लिखा तो इस तिगलरा पिट एरिया में जैराच, कोटे नागा, कोटे नारायना, अवंतिका राजेन, कुश्पा, टेटली सोमा ऐसे नामों के खून से सने हुए कदमों के निशान हम आज भी देख सके हैं इस तिगलरा पिट एरिया में एक डेड एंड रास्ता है जिसे उस जमाने के आसामा के तद्दो पीडे संधी नाम से बुलाते थे इस कहानी में कलिंग नाम का एक साप भी है, जो अपने फन को उठाए है उसी जगे से एक मा की दुख भरी आवाज सुनाई देती है, जिसके आसुए एक दर्द भरी कहानी बया करते हैं आज यहां उसी मा के कहानी, हाँ पीडे संधी को आज के जमाने के लोग टाइगर गल्ली के नाम से बुलाते हैं करते हैं करते हैं हाई ब्रो हाई प्रदाव पकड़ना इसे देख रहा है सॉरी सर इस राजी के देख्षिन वाले लोगों को राजी के उत्तर वालों का सिये मनना पसंद नहीं है अब करें तो क्या करें अपनी जिद से आगे बढ़े हुए लोग हैं हम पद के लालच में सिर पर बैठने के लिए मत कहो उन एमेले लोगों को पिछले कीस सालों से सीयम का पद मेरे बाप का है गजेंद्र गड़ा वंश का है हमारा है और हमारा ही होके रहेगा वहां क्या पात कही है बेटा तुम उठोगे नहीं क्या मुझे लगा तुम उठकर समझा रहते तो मैं भी उठ गया बेटा मैं जरा विदान सभागी तरफ होकर आओं अच्छा नहीं जाना है तो मैं यहीं बैच जाता हूँ जाए इफ आई नीड एनिफिंग आईल कॉल यह है यह चलो बेच चल देर हो रही है डाट मेरी परमिशन की बिना आप कोई फाइल साइन नहीं करेंगे अरे इन उगलियों को पैन कैसे पकड़ना ही आता ही कहां है सिर्फ मेरा यह शरीर है अंग उठा तो तुमारा ही है क्यों है ना बेटा है यह कैसा होता है मुझे पता ही नहीं तुम किसका इंजार करो चलो ना अगर तुम्हें अपनी मां की जान बचानी है तो एक किड़नी बेच कर उन्हीं पैसों से अपनी मां की जिंदगी बचा लो सेक्यूरटी नागराव क्यों रहा कमीने सीम के घर पर घुशा था ? सीम के घर पर घुशेगा ? हाँ ! हाँ ! ठोग गानी तुझे ! लोगों की हिम्मत कैसे हुई सीम के घर घुश लएगी ? आ गया ना तू, आ जो, आ जो, इस जगा का इतिहास लिखने वाले मेरे बेटे के पंजे को तू भूल गया क्या, अरे एक अमिने, उसे जनम देने वाली मैं हूँ उसकी मा, अरे वहां क्या देख रहा है तू, अगर तेरी मा ने तुझे पैदा किया है, तो यहां कर मुझे ल एक माँ जो अपने बच्चे को दूद पिलाती है उसकी कोख पर तुलात मार रहा है मारेगा मारना मैं यहां रहूंगी तो प्रॉब्लम बाहर जाओंगी तो प्रॉब्लम तो तेरे सारे डिपार्टमेंट को इकठा करके सारी लाठिया तूटने तक भी मुझे मारेगा तो भी प्रॉब्लम प्रॉब्लम छोड़ूँ आनी तुलश्चे किसी को नहीं छोड़ूँगी मैं यह है हमेशा डरकर जीने वाले कमजोर लोगों का राज न्याय मांगने से हड़ी तोड़ देते हैं जुबान खोली तो जुबान काट देते हैं सही काम करने वाले को यह तमाशा मारते हैं और गलत काम करने वालों की यह लोग पूचा करते हैं अब इन लोगों के लिए मंदिर में रहने वाले मेरे भगवान को क्या बाहर निकल कराना होगा मेरे इस पवित्र धर्ती माता के लिए पता नहीं अब क्या करना होगा सब लोग यहीं है क्यों रे मखन चुराएगा हाँ चल आज तुझे बताती हूं इसकी वज़े से ये दुनिया भयानक नर्क में बदल जाएगी ये पता होता तो इस कम्यूने को मैं गले में पैर डाल कर मसल कर मात देती जालो मिर्ची उसे मिर्ची का दुआ देकर दस-पंद्रा साल हो गए थे लेकिन वो फिर से हमारे एरिया में कभी दिखाई में दिया मगर एक दिन जैराज कहा है हां सर जैराज को लेकर आओ कमिशनर सर एक बात जैराज ये गुंड़ा है एक करप्ट आदमी है आप उसे इस तरब क्या हुआ प्रब्लम क्या है मैं तुम्हारी बीबी को बुलाने के लिए के रहा हूं जो इतना फील कर रहे हो मेरी नजरों में तो खाकी प मैं जराज वाश्रों में हो क्या आता हूं मॉव तुम्हारे हिसाब से एक और देश भक्त शहीद हो गया कमिशनर बच्पन में जिसने मिर्शी का दुआ खाया था उसी को वोट देकर हम लोगों ने सीम की कुरसी पर बिठाया जिन लोगों ने इसे प्यार दिया उन्ही को आज ये ठुकरा रहा है और जनता के दुश्मनों को ममता दिखा रहा है लगता है किसी को तुमने उपर भेज़ दिया एक नामर्द को धनराज अपने बाप की सीम की कुरसी बचाने के लिए जहराज जैसे खतना गुंडों को पालता था अनपड़ गवार गुंडे लोगों को खून का तिलक लगाकर राजनीती का पाठ सिखा था जैराज मैं नहीं चाहता कि तुम सिर्फ एक मिनिस्टर के चमचे बन कर रहो स्टेट की पॉलिटिक्स में तुमारी अपनी हैसियत बननी चाहिए जैराज का नाम राजनीती में राजा की तरह लिया जाना चाहिए अरे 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 शकुनी हमारे राज को पालने वाले को देखा भगवान ये इसका भाई नाग राज वो कैसा है पता है रिकांत राज गजेंद्र गड़ा धनराज गजेंद्रगड़ा नागराज गजेंद्रगड़ा इन सब को पालने वाला है गुंडा जैराज इन सारे लोगों ने पूरे राज़ को लुटड़ा शुरू कर दिया मेरे दूद से भी ज्यादा मेरी काम धेनू का दूद जिसके नस नस में खून बनकर बह रहा है वो मेरा बेटा मेरा शेर मेरा बच्चा विश्णो युट जैरा शेर बच्चा विश्णो पूर पावर है फूर पेवर है फूर पेवर है हो मेरा शेर बच्चा विश्णो अपनी ही चलेगी जब तक है जाँ दुश्मर्दर के भागे हम से जाने कहा हम से हट के हम तो है हम हम ही है हम है पेते भारत मा के दिल से करते से लुट हो काते हम तो एंधें तन के तन्मा निस्पे पुर्बान हो ये देश पहान अपना इसमें जान बसता हरवा जुड़े है इससे एक्रेट अपना इंडिया जबा पिता मला हूँ मैं तो जलजला हूँ राप उरजना मुझ से जान ले मैं मरक्मान हूँ तो आज तन्मान हूँ मुझको आज पहचान ले शीराम राम लामे पी रमे रमे मनो लामे सहस्रनाम तत्तुल्यम राम लाम वला दने जाती पाती को हम न माने घर्म अपना है विश्वे आगे करके अपनी चाती दुश्मन से हम लड़ते हैं में जीटर है भारत अपना सबने है ये बाद माना ना जाले हम तो जुकना पूचा है अपना दियंगा बता पिता मला हूँ मैं तो जलजला हूँ राप उलजना मुझ से जान ले अपनी ही चलेगी जब तक है जा दुश्मन दर के भागे हमसे जाने का ये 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 अपनी तेसी है करेंगे मिए ये नमस्ते साथ ये पैट-मयन वाट यूव नेम गोविंदा नाम कोविंदा रखनेने से तु गोविंदा नहीं बन जाएगा अगर जागी ठीक से वाश नहीं करेगा तो तुछे काना पड़ेगा एगा कज़वाज भरशना फढ जाएगा पानी के फोर्ट से गाड़ी हील रही है और यह पत्थर की जैसे खाने है मेरी गाड़ी रड़ी होगी क्या गाड़ी रड़ी होते ही फोन करके बताऊंगा मा खाना खाया तबेला साफ कर रही हूँ गाए को घास देकर फिर खा लूँगी मेरा भाई कहा है बिटा अरी बहना तुम उसे इतना प्यार करती हूँ इतना सारा खाना बेज दिया सब लोग मिल बाट कर खाना अकेले मत खाना मा पहले तुम जा गर खाना खा लो खे बगवान अहां बेटा खा रहे हूँ ठीक है अब फोन रखूं पहले एक निवाला खाओ उसके बाद फोन रखूं अरे बेटा खा लिया मैं फिर खाने के टाइम पर फोन करूंगा ठीक है ना ठीक है बेटा ए भांजे ओनर की कार तो चली गई आज मंगल वार है कोई कार नहीं आने वाली वातो तो आदा गंड़े गेम खेल के आएंगे किस के साथ उन तीन पंटर लोगों के साथ ताकत है तो इस त्रिकेश से लड़ना किट्टी से लड़ना कालिया ए हमारे साथ गेम खेलेगा क्या रे कौन सा गेम मर्दों वाली गेम, मर्दों वाली कबड़ी ये क्या होता है, मर्दों वाली कबड़ी लड़कियों की कबड़ी अलग है, मर्दों की कबड़ी और भी अलग है आदे घंडे का पाँच हजार, क्या लेगा क्या हलो, जाले क्या भंजे, क्या हो गया वॉशर में पानी लगकर वॉशर ब्लास्ट हो गया मैं भी आओ क्या आओ ना लेकिन हमारी मातोश्री हम दोनों को साथ में देख लेगी न तो स्लिपर स्टैंड पर जितनी भी हवाई चपल हैं उनसे हम दोनों को हार पैना देगी वो तुम्हें चिलेगा क्या अगर ऐसा है तो हमारा प्यार खत्म हो गिया इतना जल्दी प्यार खत्म हो जाएगा तो प्यार की कहानी वाली फिल्में इतनी हिट कैसे होती चिंदा मत कर प्यार बुढ़ाँ पें तक चलता रहेगा भांजे रुक मैं देखता हूँ ओ तेरे हट बढ़ गई क्या दिखने में तो सूपर लग रहा है लेकिन चोपडपटी वाला लगता है तू इससे कैसे कनेक्ट हो गई आज कल की लड़कियों को प्यार करने के लिए कोई रीजन सीजन नहीं चाहिए आई लाइक इस फ्लूट वाट उसके अंदर से एक ट्यून सुनाई देती है एन लाइक दाट बेबी को बेस पसंद है हानी चन यार बोल यार अपने देश को हो क्या गया है इतनी खूबसूरत लड़की इतने छोटे छोटे कपड़ों में आ रही है यह क्या बांजे अपने समान को हमेशा समाल के ढखके रखा जाता है लेकिन यह तो खुलम खुलना है तुमको नहीं देखना तो आखे बंद कर लो ना यह वी क्या है अगर तुम चाहो तो तू समझा नहीं क्या इस समझ में आती है लेकिन इतनी स्पीड में बोलेगी तो कैसे समझ में आएगा अब तुम बताओ कि हम हैं और पीछे वो हैं सुन यार बॉल यार हमें धूप में मिट्टी में कबड़ी खेलना जरूरी है क्या उसे बिस्तर पे डालके अड़े सुन रहे ही रो पांच हजार की जगें दस हजार देंगे मैंच में जीतों तब तुम्हें मानेंगे उस तिल किस्मदा को चुप जाप इस तरफ लेके आजाओ अब तेरी तो क्या है के यह निर्य है यह चललो तुमको समझ में những आएगा वह प्रकुर्ट के ऐसे हैं तर उप्रेशन में जीतना जी चिए पहले से पता था क्या तुमने मेरा दिल चीत लिया तब भी समझ गई तुम पूरी दुनिया चीतो लिए अरे चोड़ोना यार आरगे तो क्या आपने को तो कुछ और पता करना था ना कीन में से कां स्ट्रॉंग है और यह चीता बहुत स्ट्रॉंग है इसके बारे में तो बता रही पड़ेगा ने यह लो भाँजे तुम्हारे लिए ब्लैग मेरे लिए वाइट और सुन्दर सुन्दर लड़कियों के लिए कलर कलर जूश क्या बात है मोमा शाकीला टकीला के जमाने में इस सॉफ जिंग सारी एक्स नूवी आं सॉरी यह क्या भाणजी यह लड़की है यह बावाल है शाक यहां पर तो बैटे बैटे लग लग रहा है कि ताजमेल होटल में बैठाओ सुनो मॉम्स अब देखना मेरी लाइफ फूल स्पीड में भागने वाली है तुम आप बैटे बैटे देखते रहो इस हनी हनी बुलने वाली को मैं कैसे एट्जस करता हूँ हानी हाँ शेल वी को पर राइड डाल दिया ना इसने बॉम्ब अरे मामा यह क्या बुली नहीं समझा इंग लिश कैसे समझों गारी की बैठाएगा क्या लॉंग ट्राइब पे जाएगा क्या यह पूछ रही है तेरी हली हाँ नो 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 प्लीज टों से नो मना मत कर प्लीज जा एची ए यहां से नहीं तो यहीं शुरू हो जाएगी वाव I'm loving this थंड है डॉली जी यह काड़ी यह बॉडी यह ग्लैमर यह ड्राइविंग सब कैसे कर लेती हो ममी पापा का गेफ्ट बहुत ही रोमांच गेफ्ट है थैंक्यू ममी पापा डॉली जी आप सिर्फ पाइक ही चलाती ह सब्सक्रों करें यह जी तो समझ में आया बाप सब निया तो उसमें गर में दूद मत दो ठीक है नहीं दूँगा फइजा इससे क्या हुआ है अरे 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 औरे क्या हुआ है क्या हो इसके साथ तुने विश्रु क्या हुआ विश्रु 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 उठना इसे नीचे उतारो अरे बहना यह नहीं उठेगा एक्सक्यूज मी आप इसे उठाना ही चाहती है ना क्यों डमरू बजाएंगी क्या क्या करना चाहती उसे करने दो तभी ठीक होगा क्या हुआ यह बताओ मैं कहा हुआ यहीं है तु ओए आम हीर बाइए एंजी रोर की फटाकड़ी आइंदा यह छोटे कपड़े पहन कर मेरे बेटे के पास आई ना तो देख ले ना हा मैं क्या करती हूं क्या बोली टुदे वाचेस लिप लॉक कल किड्नाप उसके बाद रेप इसके इजसत की कैरेंटी वारेंटी तोनों ही नहीं है यह यह क्या हुआ यह क्या हुआ यह क्या हुआ क्यों बेटा मा के सामने कोई ऐसे बात करती है यह लड़की हमारे घर में कैसे रहेगी मा अगर तुम कहो तो मैं उस लड़की की तरफ देखो नीचे रहेगा आख उठाके मत देखना समझा मा वो बुलाती है तो दिल में मेरे कॉलिंग बेल बचती है कुछ निखाई नहीं देता दोनों आखों में बलर आ जाता है बस उसी के पीछे जाता रहता हुआ तुमने बिल्कुल सही कहा था यह लड़की खिलाडी है मैंने पहले ही कहा था देख बेटा तु इसके पीछे म मा सुन बेटा बेटे का प्यार एक तरफ कहीं हाथ ना छूट जाएए डर एक तरफ ए जादूगर सबके साथ और ऐसे कितने खेल खेलेगा तु मरजाख है क्या हर एक चतुरदर्शी में तुझे नारियल चड़ाती है वो मेरी पोती के दिल में जो भी इच्छा है वो पूली करने में तुझे तकली पोती है क्या ए मेरी बात सुन अगर मेरी पोती की शादी तुने जल से जल्द नहीं करवाई तेरे पिताने तो तेरे सिर पर हाती का सिर लगाया था मैं साधू कोकिला का सिर लाकर फिक्स कर दूंगी देने सिर्फ़ बात करने पर आग उगलने वाली मेरी पोती के लिए आइस लगा कर ठंडा करने वाला कोई लड़का दे दो क्या रे तू भी सीज हो गया क्या सुबह सुबह बात्रूम जाने से पहले मुझे उठा के ले आए पूरा दिन खराब कर दिया अच्छा बाई को टच करना उतना इजी है क्या अरे इन पुलिस वालों का कोई काम तो है नहीं चोटे-चोटे बच्चों को पकड़के लाते और उनके पिटाई करते हैं यह लग किसी की हिम्मद क्या टच करें तू कौन अरे तू लोगों की रक्षा करने वाली पुलीस क्या है रे तेरी दौला था समझ जा पहले तू कैसा था मुझे नहीं पता आगे ठीक रहेगा तो ठीक है नहीं तो नेक्स टाइम फेस टू फेस मिला ना तो डुएट संग आओगे क्या है चिंता कचिता चिता चिता चिन वो था पुराना स्टाइल पर हमारा स्टाइल है घुमा का घुमा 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 का घुमा ए मेस्टर जानते नहीं कि मैं तुम्हारी सीनियर हूँ या औरत समझ कर नफरत करते हो सिर्फ खाकी वर्दी पहनने से ताकत नहीं आती मैं एक औरत को सलाम नहीं करूँगा जहां पर मैं रहता हूँ वहां का सीनियर मैं ही हूँ मुझसे अगर जबान लड़ाया तो देख लेना कौन है ये बद्तमीज सीम का आत्मी है मैं नरसाई गोड़ा नाम है सरकल इंस्पेक्टर ये भी करप्ठ है और इसका मालिक भी अपनी सीम की कुरसी बचाने के लिए अपने पाल्तु को यहां छोड़ रखाए त्यार हुआ इकरार हुआ है मुझे शर्म आरी है मामा महा भारत के चक्रव्यू की तरह ये लोग मेरे पास क्यों आये हैं हमारी गल्ती क्या है तिरी मूर्ति लो तुम्हारे भाई की कद काथी बिलकुल हीरो जैसी है फिजीक सिक्स पैक जिम बाड़ी इतना काफी है मेरे भाई के पास काम करने के लिए अपॉंट्मेंट देने के लिए तेरा भाई दानवीर शूर करने है या लड़की देने वाला ससूर स्टेट गवर्मेंट या सेंटरल गवर्मेंट कोन है वो सौरी तुम्हारी अपॉंट्मेंट को में रिजक्ट करता हूं फॉल एंड फाइनल है इस कमीने क्यों बहुत च कर दिया इसने इसका तो कुछ करना पड़ेगा या तो आज अपने गैंग में शामिल होगा या क्राइम करने के बाद इसके नाम पे लगा देंगे दोनों में से कोई पस्का होगा अभी कुछ तो बोला एक बार और बोल लगता है इसको बहुत जादा चरबी है तुम्हारे स्टेट के सबी लोग बिल्कुल जाहिल गवार और बेकार होते हैं है उसे बुलाना ज़रा अपनी चम्यागों मैं भी तो नहीं हूँ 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 अ हुआ है! अंए रटो अजजव तक कोजिए नह सुआ कर अई लुट झाल कि अ कि अपिए, अप़िछ, प्रफषित हज़ तक प्रफबस, हमसा भी तक ठर में चार हई रटे हैं? एक एक रुको बॉस रुक जा जन्म देने वाली मेरी माता भाशा सिखाने वाली भारत माता खाना देने वाली भूमी माता और पाप धोने वाली कावेरी माता मा है वो करने वाली माताओं के बारे में कुछ बोलेगा तो गलती होगी नहीं होनी चाहिए क्यों रहे क्या हुआ चलिए यहां से निकल गुसे में हो चेरा बेबे ले चलिए यहां से मौके पर कैसे करती है इसको खुद को नहीं बता सिस्टर नो इंटर्टेन्मेंट गो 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 एई विशाम को मिलेगा क्या यह कम थी जो यह भी आ गई खून की गोले खेलने वालों को इतने से खून से टरना नहीं चाहिए पसीने की जगे खून पहना चाहिए क्या नाम है उसका विश्णू उस दूद वाली दुर्गा का बेटा है इस चैराज को मिर्ची का धुआ दिया था उस आरत ने सभी मर्दों को भूत के जैसा परिशान करती है वो आरत और तू कह रहा है को उसके बेटे को भी टकर देने वाला यहां कोई नहीं है उसके बेटे विश्णू ने हमारी दुनिया माने से मना कर दिया अरे हमारी दुनिया में आने वाला ही असली मर्द होता है जो यहां आने से मना करता है वो हमारी नजर में एक नाम मर्द होता है और वैसे लोगों को बीच चुराहे पर ताली बजा कर भीख मांगनी चाहिए है उस विश्णू और उसकी मा दुर्गा से मैं बीच बाजार में ताली बजवाओंगा देख लेना अभी तो मैंने कुछ किया भी नहीं और यहां तो साइरन भी बजने लगी मेम साब क्या बात है इतनी दूर आप अकेली आई ड्यूटी हो गई मैं अब यह एक मिनिट मेम साब यह आपकी दादी ने मंगवाया है यहां रख देती हूं इसमें दूध है और इसमें दही रखा है कहा है आपका बीचा क्या क्या कहा एई जरा इधरा मैं क्यों मैंडम ज घर के मर्द तुम हो तुम क्या करते हो मिम साब मेरा बेटा और मेरा भाई दोनु काम पर जाते हैं देखे न पूरा फगार भी मेरे हाथ में ही देते हैं तुम्हारा जहराज का क्या सम्मद्ध है मैडम जी पैसा मिलेगा सोचकर मैं उन लोगों के साथ बस खेलने गया था लेकिन उसी बहाने वो लोग मुझे गैंग में शामिल करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन मैंने उन्हें सबक सिखा दिया। विश्नु, इस अच्छे बुरे के बीच में पुलीस वाले एक लाइफ लाइन है। पुरे लोग अच्छे हो जाएं तो हमारे लिए खुशी की बात है। अगर वही अच्छे लोग बुरे लोगों के साथ में लाने की कोशिश करें, तो उसकी अच्छाई भूलकर एक मा से उसके बेटे को दूर करना पड़ेगा। उन लोगों को सबक सिखा कर तुमने अच्छा किया। पर अब सब भूल जाओ। मा कहकर पुकाने वाला बच्चा अपनी मा को सब कुछ बता देता है। मगर तुम दोनों ने। तुम फिर शुरू हो गई। तुम दोनों ने मिलकर। अरे नहीं, मैं था न, इसलिए सिर्फ यह बात करके आया है, है न। ए बहिया, मैंने ममता और प्यार देखा है। आज के जमाने के बच्चे दुनिया के बारे में कुछ नहीं जानते। सुन बेटा, सौ बार सोचकर कदम आगे बढ़ाओ ऐसा लोग कहते हैं। बेटा, नीचे गिर गया तो उठा जा सकता है। मगर बुरे रास्ते पर गया, तो मेरा ये दिल टूट जाएगा, टूट जाएगा बेटा। मा... संबल करेना बेटा, सावधाली से रहना, सावधाली से रहना। आ, आजा तु आजा आज, कबसे कह रही हूँ कि शादी कर ले, पर सुनती ही नहीं। अरे तुम्हें ऐसे कि मैठे हूँ, जो जो से रो, हाँ और जो सो से रो, हाँ क्या होगी आपको, मैं आपकी आखरी इच्छा मी पूरी नहीं कर भाए दादी, जब मेरा शादी करने का वक्त आया, तो हम मुझे छोड़कर चली गई। नहीं है पर फिर उनके आत्मा तो यही है ना अभी तो बोल दो कि तुम शादी के लिए तयार हो यह टायलोग कहने के लिए मेरी दादी ने कितने पैसे दी आपको भागो यह से सब लोग अरे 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 तुझे कुछ पता भी है बड़े बड़े लोग मेरा नाटक देखकर मेरे फैन हो गए थे तू क्या चीज है अपने पापा के सामने मैं बहुत बेगडाई पापा पापा मेरी शादी किसी पुलीस वाले से मत करवाईएगा पापा तुम्हारी शादी पुलीस वाले से ही होगी सुनिए अपने होने वाले बच्चे को डॉक्टर या इंजीनियर बनाएंगे क्या लड़का वह या लड़की पुलीस नहीं जाना होगा देखो बेटी, कोई सौफ़वेर या हार्डवेर इंजीनियर से ही शादी करना किसी पुलीस वाले से नहीं आप कुछ भी कहो, मैं पुलीस वाले से ही शादी करूंगा देख बेटी, ये तेरे लिए आखरी वार्निंग है, इस बार तुझे शादी करनी ही होगी दादी, मुझसे शादी करने वाले से पुलीस वाला चाहिए ये बिलकुल मत कहना आप जिस से कहेंगी, मैं उसी से शादी करूंगी ए बजाओ रे, बैंड बजाओ, टन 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 दादी अरे मुझे दो हाई क्या है तेरी प्रॉब्लम यार उस दिन तुमने उसे डाटा उसने एक बार भी कुछ उल्टा बोला क्या उसने आज तक तुम्हें परिशान किया वह तुसे प्यार करती है वह सिर्फ मेरी बीवी बनकर आएगी तो नहीं चलेगा अपने गंदे मुझे कुछ भी मत बोलो उसे मां की और तुम्हारी बेटी बनकर रहना पड़ेगा वह इतनी चोटी नहीं है कहां हो तुम बता मैं आता हूँ आपर चलो रखता हूँ जब से पैदा हूँ तब से यहीं पर रह रह रहा हूं बस छे मैने इस गोबर की फैक्टरी में काम कर लो अच्छे से मेरी फैमिली में एड़्यस हो जाओगी हाँ तु ही समझी अब यह ले क्या है यह तेरे लिए साड़ी चुडियां कुम-कुम हल्दी और फूल हैं लेकिन क्यों पहनने के लिए इसे उतारोगे न तुम जब देखो खोलना पहनना इन बातों की सिवा तेरे घरवालों ने तुझे कुछ सिखाया नहीं है क्या सुनो यह साड़ी पहन कर अच्छे से साफ सफाई करना और गायों को साफ सुत्रा रखोगी ना तो ही तुम इस घर में इंट्री है तुम जो कहोगे वह मैं फटा फट कर दूंगी लेकिन मैं जो बोलूँगी उससे तुम धीरे धीरे करना जब खड़ी हो जाऊ अभी मैं नहीं उठाउगे अब उतार यह चोटे कपड़े नहीं उतार जल दे थोड़ा जोड़ा जोड़ा सांस लीजिए यहां दर्द है यहां दर्द है यां दिये से दवाओ यहां मेरा दिया हुआ प्रिस्क्रिप्शिंस फॉलो कीजिए क्रियेटिनिन, बाली रुबिन जस्ट आई वोन तो नो इट सीरियस और नॉट अगर जियेंगे तो ठीक है और मर गए तो नेक्स्ट सीम कौन होगा सोचना पड़ेगा नटिंग सीरियस सर टेक केर आफिंट, ठीक है बकरी का दूद, बकरी का दूद, बकरी का दूद लगा रखा है आजकल तो पकरे के दूद की भी डिमांड बढ़ गए सीम के मूँ में दूद जाएगा तो वो जल्दी ठीक हो जाएगा ऐसा डॉक्टर कह रहा है बकरी, बकरी, बकरी कहां से ला रहा है बे सुनरे, यही वो सही मौका है बदला लेने का उस दुर्गा की बकरी पर हाथ डालते हैं मैटर हिट होगा, गैरेंटी है सही बोला यार, उस दिन कबड़ी और गैरेज में हम लोगों पर हाथ उठाया था ना आज उसका बदला लेके रहेंगे दस मिनिट का टाइम दो बस दूदेने वाली बकरी उठा के यहीं पर लेके आऊँगा आज है एंगर है यह बचरा है यह बकरी इस बख़र बंकर बें में उठाव ऑपकरियों को शल शल जल जल यह ने रहता है यह पर नहीं कहा है लेकित आएंगा ने वंदरे और चाहिए है हमारे सीम की तबीएट ठीक नहीं है उनको दिन में एक दो तीन नहीं चार बार दूस पिलाना ज़रूरी है तो तुम लोगों को उसके लिए दूसरा घर नहीं मिला तुमको चौड़ दो में साब मेरी बक्रिया लेकर जा रहे हैं और मुझे भी नहीं बता रहे हैं आप कुछ कीजिए कुछ कीजिए ना मैं नहीं तू इधर आ कि जब हम बुलाएं तो सीधा आने का और बोलके सीधा चले जाने का नहीं तो हम प्रसे कुछ ना कुछ हो जाएगा ते री तो है गाड़ा गाड़ी दिकार है आजां सब्लोग है है जार उसे लेकर आ ये क्या करें हो चोड़ दो चोड़ता पर चोड़ता अजे पहुत हो गया ते एक पुलिस वाला होकर अपने डिपार्टमेंट का ना क्यूं काड रहा है रे छोड़ूंगा नहीं, तुमने मेरे साथ ऐसा किया गा मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मैं जायराज हूँ में में साथ, में में माच लो में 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 जल्दी चाभी दो मैं इसे खोलना चातो है जल्दी चाभी दो कौन है रे तू भाई इसने तुम्हारी मापर हाथ भी उठाया था मेरी माँ के लिए शादी का खर नहीं है एक भर भी लेज हो तो इसका शराद का खाना बनाना पड़ेगा माँ माँ मा नहीं बटा एसा मत कर बेटा एसा मत कर नहीं वेटा देखो मैं इसा मत कर नहीं सकता फैली वहतों कर नहीं जले शे चाभी दो आघुरे में पार भालका विस्टू व९ सा भी तरह त्मग सेशड़ने इस घखा और झाथ ले कियर एक भूत Impact छोजज़ने में आजी boy मेरी मां की गलती क्या है अब है घूर क्या रहा है आखें निकाल दूंगा तेरी कमीना चले जाओ यहां से दो मैडम बिना बात किये में यहां से इसे नहीं जाने वाला यही इस दुनिया में अलग-अलग दरम की अलग-और भगवान थे लेकिन मेरे लिए मेरी माँ ही मेरी भगवान है मेरे पएदा होते ही मिरी मा की आँख्यों में आशा आए थे आज वही आंसों में देख रहा हूं अगली बार अगर तेरी वज़ह से अपनी मां sesame आख्यों में आशा तो इस पुलिस ठेशर को च अरे मेरी नजरों के सामने इतना अच्छा लड़का है और मैं उसे छोड़कर अपनी पोथी के लिए पूरे गाउं में ठिंडोरा पीठ रहे हूं सारी बकरियां कहा पर हैं वो सी एम के घर पर हैं ये क्या अन्याए है क्या समझ के रखा है आपके लोगा अवाज नीची रखो गौड़ा गलत कर रहा है सर उस गौड़ा को मैं सम्हाल लूँगा लेडी इंस्पेक्टर को तुम समझाओ चैराज की है जैराज पर कोई केस नह मां की ममताद छोटे छोटे लोगों को भड़का देती है सेंपथी सेंटीमेंट की कोई जगह नहीं है मेरे साथ रहोगे तो चीफ मिनिस्टर बनकर रहोगे सीम उधर जाओगे तो हो जाओगे कॉमन मैं अरे मैं तो हमेशल तुमारी साथ हूं भीता तो मोह में साइलेंसर लगा लो और उसे अपने घर जाने के लिए का लेकिन वह कैसी करना है ब्रो आरे क्या करो कुछ समंझ जा था करते हो तुम लोग पुलिस हो यह वाचमेन हो इन्होंने हम पुलिस वालों को बना दिया है से ल गाउनों तबैत खराब हो गई यह सुनके जैराज फोड़ा पागल हो गया था तो उसने जो है तो सारे गाउं और की तभर खराब करोंगे बाहर बोला उसको उसरे माफ कर दो बेटा साथ यह चूट ना देखो बेटा तेरी मां और मेरी मां अरे ये पैसे रखो और उन्हें दवा खाने लेके जाओ सर ये क्या है सर खून तदिया ठीक नहीं मैंने तुमें बताया तो था सर हमारी सारी बक्रियों को छोड़ दीजिए मैं चला जाओंगा सर अरे ये पैसा उन बक्रियों के लिए ये रख लो सर उन्हें हमने पिछर लिए नहीं बाला ए वह सारी बक्रिया मेरी मा की जान हाय है है बस था चुड़ visibility बस ऺदे इस के लिए उसके बाद तुम खोदा के ले जाना अरे सिर्फ एक अपते कि तु बात है नहीं सर अरे जाओ तो रोजा के देख लेगा है अरे सिर्फ एक अपते की तुपात है उसके बाद तुम पुदा के लिए जाना अरे बस एक अपते की तुपात क्याड़ों मैं जैराज ये सब लोग छोटे लोग हैं इन्हें कैसे ठीक करना है मैं जानता हूं इंतजार सही मौके का है तुम भी ना जैराज ये सब कीडे मुकॉड़े हैं काँ है ये राम चंद्र मुधाया गॉड़ा हापोजेशन वाला है आज कल वो कुछ ज्यादा ही उड़ रहा है गर्मी दिखा रहा है अरे मैं तो इसी स्टेट में पैदा हुआ तो सोच मुझ में कितनी गर्मी होगी मुधाया अब तू चुप चाप पीछे हट जाए पोलिस के एक आपरेशन में हमें मिला हुआ एक वीडियो क्लिप है ये चैराज ने आपको जान से मानने की धमकी दी थी ऐसी आपको गवाही देनी होगी इस वीडियो में जो है वही सच है उसने मुझे आकर धमकी दी मगर कुछ भी हो जाए मैं कोट में आकर गवाही नहीं दूँगा नहीं दूँगा देखा न यही यही है हमारी वेवस्था ऐसे गटिया किस्म के लोग जनता के सेवक है सर उसके उपर जकेती ड्रग पेडलर ऐसे छोटे मुटे हजारों केस है सर चीक है सर अगर कोई भी उसके खिलाब गवाही नहीं देगा तो मैं गवाही दूँगी कि उसने मेरा रेप करने की कोशिश की सर आप जिस कोट में कहेंगी वहां जाकर मैं गवाही दूँगी कि उ तो एक नॉन बेलेबल अरस्ट वारेंट पर साइन करके दीजिए इसा साइन करके दीजिए इसा जराज बाहरा जल्दी बाहरा मैंने कहा तो तू है खुद को क्या समझता है तेरा ये खुबसूरा चेहरा मैं जिन्दगी भर नहीं भूल पाऊंगा और तुम तो मेरे दिमाग में बैठ लिए चुप चाप मेरे साथ चल तेरे अंदर जितनी भी चरवी है सब निकाल कर तेरे हाथ में दे दूँगी तेरा अरेस्ट वारेंट है मेरे पास ये रहा एंटिसिपेटरी बेल अबे ये नॉन बेलेबल वारेंट है समझ में आया तुझे जंगली गोडी तुझे देखकर ऐसा लग रहा है जैसे सोडे के बोतल में से जाग निकल रहा हो जैराज मेरे पास जो रिवॉल्वर है वो सरकारी है तेरे जैसे कई कमीनों को सबक सिखा चुकी है अब तक अगर तुने भी ज्यादा खुशिया ने करने की कोशिश की ना तो यही सब के सामने तुझे भून कर रख दूँगी समझा अगर रिवॉल्वर से बुलट चल जाएगी तो क्या होगा तुम्हारा और उन पर साइन किस ने किया है तेरे बाप ने को पता चलेगा तो ठीक नहीं होगा उस जैसे देश्ट्रोही पॉलिटेशन से तुझ जैसे कुट पे ढरते होंगे कानून नहीं अरेस्ट थेम इनस्पेक्टर का दिमाग खराब हो गया है अगर तुने भी फोन नहीं रखा तो मेरा भी खराब हो जाएका अज्या है अट पिछे अट यह पांद और तुन आरा वो थार्या यह शूर मन कर फंकर कामरा कि एंग से अल्स प्रॉज को एंग सा भाटा जान। कि एंग से लिए भज़는데 मैं अवप हंग प्रॉपी खूप प्रॉपी खंग खूपशा मुझे ऐस प्रॉपी खाफ जूप ग्रॉपी शेयर है कि भी य़िगा एक्रावल बुग्ग को लुग गाला क्या लुग्ट लुग्ट लुग यह एक्टू उब लुग लुग मैंडम यह लीजिए क्याना पाइसे क्याना तो तेरा सी एम भी आकर तुझे बचा नहीं भाएगा अब चुक चॉप यहां से उच्छा मैं शीकांत राज कजिंदर गड़ा सीम बोल रहा हूँ डिपार्टमेंट के लिए नई हो क्या तुम हाँ पर खाकी से हमारा पुराना रिष्टा है उतार दो तुम और तुम्हारे साथ जितने भी खाकी वाले हैं जिस रास्ते से जैराज को लेकर तुम लोग गय हो उसी रास कप्रें उतार दिए अब सुन फोन कट करके तुछाए कमिश्टर को फोन कर ले या आई जी को फोन कर ले तुझे एक ही ओडर मिलेगा रिलीज हम सार्फ प्लीज कमिश्टर को फोन दीजिए सा यह ले वाई खाकी से तुई बात कर सीम जैसा बोलते हैं ऐसा करो सार्फ एक अब कि महरबानी से वह थकड़ी हमारे हाथ में है प्लीज ट्राय टू अड़िज टू अजी पोजिशन तो मौव आलसो मारुती प्रिलीजिर मंगल सुत्र बांधता कोई और उतारता कोई और है परमपरा है लेकिन यहां बांधने वादा नहीं उतारेगा हाँ कपड़े नहीं उतारेगी क्या मैं तो उस वाक्त का इंतजार कर रहा हूं जब तेरे होठ मेरे होठों को छुएंगे चलब खाकी वर्दी उतार कर खड़ी हो जा हमारे सामने हैं और उसके बाद इस मर्द को इमांदारी से घर पर छोड़ कर आ जाना उतार कपड़े ए उतारती है या सी एम से मैं फिर से फोन करवाओं उतार हुतार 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 नार्यस्तु पूज्यन्टे रमंटे तत्रदे वतहा यत्रही तस्तुन पूज्यंते सर्वास्तात्र फलाक्रिया Pero जसकर सेर्मनेक, कुछान्य सकरो प्रन Kathy कानून के मूँ पर कालीक पोत कर और तो कि इज्जे से खिलवाड करने वाले इस राक्षस का पाप आप देख रहे है ना भगवान आजकल दुनिया में यही हो रहा है भगवान पर अब यह सब खत्म हो जाएगा आप शूलगा यदु। महाःदु। जुनून कि आपिया क्याी क्या खिर्भा एडिफ कर सिकान है कि जटावा है कि फावाद रिख प्रॉक्त अहाँ मंभंद थब जहाँ खावा गाई है क्या है? लग्य है क्या रिख जह Leonard इरिता है नहीं ए लेड़ी पोलिस सच में तुम्झे बहुत पसंद आए बहुत जल्द मैं तुझे अपने बेडरूम में ले आऊँगा मैडम आपसे बात करनी है मैडम जी आपका जो भी दुखा और दर्ध है मैं समझ सकता हूँ सो हाथियों से लड़ने की हिम्मत है आप में मैडम मैडम ये सी एम धंद्रा जेरा जिन सब को आप दुनिया से मिटा क्यों नहीं देती है मैडम आपका कानून बीच में आता है भीश मुझे से पिता मा को गंस जैसे करूर को और उस रावन का सहार करते समय ये सब नहीं था क्या उस समय भी सारी चीज़ें थी उस वक्त भी राजधर्मा और राजनीती थी ना श्री कृष्णा ने कहा है अन्याई हुआ तो मारो गांधी ने कहा है जो भी होता है शांत रहो सब के लिए भगवान है कभी कभी अपने खोदे उए गटे में हम खोद ही गीरी जाते हैं यही है अपना देश मैडम जी एक आइडिया है मेरे पास कानून को बस दस मिनिट हमारे हाथ में दे दो बदलाब कैसे लाते हैं वो मैं दिखाऊंगा हमारे देश की पुलिस का नाम सुनते ही उन कमीनों की अगर पैंट गीली नहीं हुई ना तो मैं अपना नाम बदल दूँगा मैडम खाकी पहने से पहले आप एक आउरत हो उसके बाद सिपाही हो योधाओं की आँखों में अंगार होनी चाही ना कि डर से उनकी आँखों में आशू होने चाहीए अपने हिम्मत की समाधी मत बंधो अब मुझे लगता है मेरी पोती की शादी करने का समय आ गया है एक पैसे वाले की दौलत देखके हजारों लोग उसके पैरों में पड़े रहते हैं वहीं एक पुलिस वाले के आँख में आसू आये तो कोई उसके पास नहीं आएगा तुम्हारी बात मेरे कानों तक तो आई तुमने दस मिनट के लिए कानों को अपने हाथ में लेना चाहा फॉर वन आवा पूरा एक घंडे का समय बैंलूर का लॉइन ओर्डर सो जाएगा कोई भी पुलिस नेटवर्क काम नहीं करेगा जैराज को खत्ब करदो विश्णू बहुत लोगों को मुझे डिपार्टमेंट को सब लोगों को सब लोगों को तकलीफ हुई है उसे मार दो लेकिन वहां कोई अपना सबूत मत छोड़ देना पुलिस होकर हमारा ऐसा करना गलत होगा सा यदा यदा ही धर्म को बचाने के लिए कोई भी किसी का सामना कर सकता है हम पुलिस वाले है वो आदमी है ये कुछ भी हिसाब से नहीं आता बुराई को मारना है और वो मारेगा ए देव हाँ भाई जल्दे से एक पान ले करा ठीक है भाई भाई करा जदच भाई मारें आदजाय भाई म क हलो प्सक्षण व्हे भाई अंआजांचे mm सिर्ष शर्म सिर्ष नë सिर्ष वे Carus पधिर में प्राप एमः टाहतर थे लाप B1 झाल, टुछ झाल, प्राइब एक रग, परिए नेड़ के घर रहाँ हैं प्राइब एक रीजन एक रहाँ के लाँ़िफ एक रहाँ है में प्राहँ कि अभर लोग दो येतना है रजए टार से घरन्डेश सहालय चाहं कुछुने अपने प्रफक्राम करका है न.. जोगा मुझे, मैंने कुछ नहीं किया, छोगा मुझे अरे यार विश्व, तु जल्दी से भाग जा, पुलिस तुझे ढूंड रही है, ये क्या बूल रहा है तु ने ने साफ, छोड़ दी है, साफ, छोड़ दी है, साफ, ने कल अगर किसी ने कोर्ट में खड़ा होके बोल दिया कि ये सब करने के लिए हम लोगों ने बोला ता फिर, ये बात सीयम और जैराज को पता चलेगी फिर क्या होगा, हम लोगों में से कोई नहीं बचेगा, नई साफ, प्लीज, अब आप भी किसी पॉलिटिशन की तरेपा, न आपको लगता है कि अभी सिक्योरिटी है, हलो में सब्सक्राइब किसी आने दिया, विधान सभा में भी मुझसे कोई सवाल नहीं पूछता, तू कौन है, ए गोड़ा, कहा है वो, है, वहाँ है, उठाओ से, एए, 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 सब्सक्राइब, बेटे करें दो बेटे हम परें से पर आया था हम से उन कसाइप कैसे छोड़ सकते हैं साथ प्लीज पूछ कीजिए यह हमारे डिपाटमेंट का अपमान है साथ कच कीजिए प्लीज साथ प्लीज टीस ऊसे बज़ाएए किसी का कुछ नहीं किया है किसी का कुछ नहीं किया है चोड़ो मैं में साब वो जूट कह रहा है माजी जब तक मैं जिन्दा हूँ इसने को कुछ सी होई सकता है वाट है कमिशनर अरेंट अशेंड सारे अपमान को भूल के पूरे डिपार्टमेंट का है सब कुछ छोड़ के खड़ा हूँ मैं हाव साड आई रिली पीटी योर डिपार्टमेंट बचाओ मैडम बचाओ मुझे जायराज और नागराज इस केस में इंवॉल्ड सारे अपराधियों को इमीजेटली अरेस्ट कीजिए इस जुडिशिरी ओर्डर डर अपनी जगह सही है कमिशनर लेकिन करतवे को कभी नहीं भूलना चाही हार मौत का ही दूसरा नाम है उसे इतनी आसानी से स्विकार मत कीजिए इस केस को हम नहीं ले सकते हैं इसका ट्रीटमेंट मत करो ऐसा सी एम का ओडर है साप हमने तो सुना है कि एक डॉक्टर भी भगवान के समानी होता है वो जान देता है तो जान ले भी सकता है आप भी एक डॉक्टर ही है ना काला कोट खाकी कबला डरता यह जानता था क्या का मिश्टर कितने दिनों तक ड्रामा चलाना चाहते हो बहुत दिनों तक चल चुका यह ड्रामा अब होगा तेरा काम तमाम बेटा लगता यह खाकी वाला पागल हो गया क्या करें पूरा सिस्टम एक होकर हमसे खेल रहे हो क्या सर जैराज आपके पासी है ना है हाँ मैं यही हूँ क्या उखाड लेगा तू है मेरी बात ध्यान से सुनो चाहे वो सीम हो या जैराज हो अब तुम लोगों की उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है हमारे डिपार्टमेंट की गोलियत तुम्हारे खून की प्यासी हो चुकी सीम के घर के सामने इतनी सिक्यॉरिटी नहीं है जितनी यहाँ पर लगाई गई है सही मौका मिलते ही मैं आपको इनफॉर्म करता हूँ हाँ आप बिल्कुल फिक्र मत कीजिए कानून का सपोर्ट आपके साथ है और मेरा भी बेफिक्र रहिए आपके बेटे को कुछ नहीं होगा आप हमारे लिए बगवान समाने वो अंदर है क्या यह नॉट सपोस्ट टू एंटर पैसे आप हैं कौन मैं कोई भी हूं से आपको क्या मुझे अंदर जाने दीजिए तु यह क्यों आई यह बहन जी आप जरा चुप रहिए कौन है आप सब्से मेरी शादी होने वाली है यह शादी से पहले में ही तेरी बाराती का लूंगी बहन जी आप जरा शांत रहिए मैं हूना मेरा कम दिसाइट यह साथ हो अगे जाकर पता नहीं क्यों घुल खिलाएगी नौटंकी कही कि थू हलो हलो तुम कहा हो मालाश्री इस नाम से बुलाने वाली आप कौन तुम देश की रखवाली करती हो ना ये बताओ तुम इस वक्त कहा हो विश्णु के घर के पास सिक्यारटी में हो ओ तुम विश्णु के घर के पास हो क्या ठीक है तुम वही पर रहना मैं वही पर आती हूँ आपको यहां क्या काम है मुझे उन लोगों से कोई जरूरी काम है मैंने तुम से एक बार कहा ना कि तुम वही रुको मैं पहुचती हूँ वही रुको हलो सुनिये तो दादी ये समय बिलकुल सही है अब ही जाकर उनके में आ नहीं वह ये जा हूँ हूँ है ये खु मैं विष्णूरी कु morale अवाया को है ही ये टीडिह चोरी लिक लीड से अवलें इनल होगे समय इंह चहरा आता हमना जाने जाले भाना आता है जaky, तुम एन तुम एले जाले टुम कहां कुछ नहीं बेठा कुछ नहीं गुआ यह क्या सुना मैंने वो सच है सर और वो लड़की कहा है मुझे नहीं पता सर तो फिर तुम सब जाकर डूब बाएगा क्या तुम्हारा या प्रात तुम्हें मन्जूर है तुमसे पूछ रही हूं जस साहिबा हमारी ये किछा है आप उसे पूरा करेंगी अपनी कोट और बूट को निकाल कर उस टेबल पर रखकर आप किरपा करके एक बार हमारी जगह पर बैट कर देखिए तब आपको हमारी हाल के बारे में सही पता चलेगा क्या पैसा कर सकती है बोलिए न जजस साहिबा क्या पैसा करेंगी वह मुर्गी बकरी या कोई जानवर नहीं का बेटा था जिसे मार दिया गया एक जीते जाकते इंसान का सब के सामने गला काट दिया और खुले आम घुम रहे वह अपराधी अ आप राधियों को पकड़ कर सजा देने के बजाए हम बेकसूर लोगों को यहां बिठा कर सवाल पे सवाल पूछा जा रहा है क्या यहीं निया है मिम साब आप लिख लीजिए उस नीच कमीने सीएम को मारने के लिए मैं ही गई थी और उसके बेटे नागराज का सर भी मैंने ही काटा नहीं अब जाकर मैं उस सीएम का सर भी काटूंगी यह मैं उस भगवान की कसम खाकर कहती हूँ मेम साब मेरा बेटा कौन है यह दुनिया को नहीं पता लेकिन भगवान जानता है कि मेरा एक बेटा और है उसका नाम है शिवा मैंने कोक से सिफ एक बच्चे को ही जनम नहीं दिया है बलकि इस कोक से एक शेर को भी मैंने जनम दिया है मेरा खांदान और वंश का नाम आगे बढ़ाने वाला मेरा प्यारा बच्चा विश्णू वो तो मिट्टे में मिल गया मेम साथ लेकिन मेरे शेर को मैंने भले मालुस को दान किया था उस बेटे का नाम है शिवा अब इस कहानी में वो जिन्दा है मेम साथ शायद ये बात 27 साल पहले की है उस दिन तुम दोनों रो रहे थे और तुम्हारे रोने की आवाज मेरे कानों में गूंज रही थी वो शिवरात्री का दिन था शादी होके 5 साल हो गए थे मगर मेरे धर में बच्ची के रोने की आवाज नहीं सुनाई दी बच्चों का नाम क्या है विश्णो और शिवा ओहो जुडवा बच्चे हैं दोनों ये भगवान का आशिरवाद है मेरी बीवी जब पूरी तरह से नाउमीद हो चुकी थी तब तुम्हारी मा उसके सामने देवी बन कर आई मैंने दिन रात भगवान से प्रार्थना करके एक ही बच्चा मांगा था मगर उन्होंने जुड़वा बच्चे दिये मैं सोचती थी उन्होंने ऐसा क्यूं किया लेकिन आज आपको देखकर मुझे मेरा जवाब मिल गया बहन जी गाव में मेरा घर संभालने के लिए मुझे एक ही बच्चा काफी है एक आप ले लीजिए अब चिंता मत कीजिए मैं मेरा बच्चा आपको गोद दे रही हूँ कोई मा ममता के किस हद तक गुजर सकती है ये तुम्हारी मा ने साबित किया बच्चा नहीं है ये देखकर उसने तुम्हें हमारी गोद में ढाल दिया भूल भूल जाओ भाया वो अपसे उनका बच्चा है और उस राद तुम मेरे बेटे बन गए कामका जैसे ही चलता रहा और जिंदगी आज यहां तक पहुँच गई है बेटा आज तुम्हारी मा की यहालत देखके मुझे बहुत दुख हो रहा है वहां बहुत अन्याय हुआ है शिवा यही है तुम्हारी मा दुरुगर मा और यह तुम्हारा भाई बिश्रा और यह तुम्हारा भाई बिश्रु By झाल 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 मा तू आ गया शिवा अभी मुझे उसी नाम से बुकर रही है और पिता जी मा नहीं रही पिता जी ठीक है और तुम कुछ भी ठीक नहीं है बेटा सब कुछ कड़बड हो गया मेरे प्यारे विश्दू को मुर्गी बकरे की तरह काट दिया गया खादी पहनने वाले राजनेता और इन पुलिस वालों ने मिलकर मेरे बेटे को मार डाला समाज में होने वाला धोखा औरतों के साथ होने वाला अन्या है और मेरे इस दर्थ को इनसाफ मिलना जाए शीवा न्याए मिलना चाहिए सच्चाई और इंसाफ आज शैतानों के हाथ में फसकर दम तोड़ चुका है आज कानून की देवी सिर्फ एक पुतला बन कर रह गई है दिखा देशिवा तू समाज को ठोक ठोक कर ठोक ठोक कर उन्हें जगा देशिवा पापियों से हमारी सारी धर्ती डरने लगी है आस्वान भी कामने लगा है इन इंसारों की धर्ती पर हैवान लोग शैतान लोग भगवान के बनाए नियमों की धच्या उड़ा रहे है उन्हें छोड़ना मत बेटा छोड़ना मत क्या बात है दुर्गा का बेटा आया है यह मैं क्या देखा हूं यह तो बिल्कुल वैसा है यह कौन है बचला एड़के तो लो मैं आ गया यो देख के सब डर गए क्या वाट से एम तुम विश्नु नो नो शिवा उसका ब्रदर हिंदे फिल्म में जुड़वा राम और शाम गोरा और काला और जब एक को चोट लगती है तो दूसरे को दर्द होता है तब वो पागलों की तरहा सामने वाले को मारता रहता है वही बात हम दोनों के बारे में हैं द कौन से कहानी इस राज्य की जनता ने इन्हें वोट दिया है यही मुख्यमंद्र है तुम्हारा नेचर देखकर तो ऐसा लगता है कि तुम जनता के वोट से नहीं बलके खुदी वोट डाल डाल कर जीते हुए हो ऐसा करने के लिए भी चर्बी होनी चाहिए खाने के लिए चर्बी अच्छी लगती है लेकिन सीम के पद के लिए नहीं लोग इसके अंदर कुछ ज्यादा ही है इसलिए बी केफॉल आज के जमाने में ज्यादा गर में एक मौत की कीमत हमारे लिए इस कागस के टुकडे से ज्यादा नहीं है चाहे वो इंसान बड़ा हो या फिर बच्चा हो इसमें लिखी रकम उसके लिए काफी है सीम रिलीफ फंड में पैसे नहीं है लेकिन ये पाँच लाख रुपए मैं अपनी तरफ से दे रहा हूँ मेरे दादा एक निसाल देते थे ससुराल में जाओ तो सालिका राज चलता है एक जमाने में इसकी कीमत थी लेकिन तुमारे आने के बाद रेप हुआ तो चेक, लूट पाट हुई तो चेक माफ कर देना गलत को सही ठहराने वाले कमीनों के लिए मेरे अंदर कमीनापन भर भर के है सुनिये, सुनिये ये बेट बक्रिया मुझे जान से भी प्यारी है इन्हें मुझे से दूर मत कीजिए इन्हें छोड़ दीजिए जब तक C.M. साब ठीक नहीं होते, आप नहीं ले जा सकते वो जब तक जिन्दा है, तब तक कुछ भी ठीक नहीं होगा आज के बाद उसकी सेहत और भी खराब होगी मैं तुम्हें या इन्सानियत का सबख सिखाने आया था लेकिन तुमने मेरी इंसानियत को चेक के तरह जुमें तॉल दिया आज बच गए हो, कल मैं फेराऊंगा अब स्टेप बाइ स्टेप खेल शुरू होगा सीन बाइ सीन चेक अब मैं लिखूंगा शनी ने अब तुमको खेर लिया है यह शिवा तुम्हारी समाधी बना कर रहेगा अब चलू कॉम्पॉन्सेशन मुख्य मंत्री जी मैं ब्लाक शीट बचना एड़के को लो मैं आ गया मेरी बाद अध्यान से सुन जए यह आदमी बहुत चालाग है यह बंबई नगरिया तु देख बबुआ अरे क्या टेंचन है भाई आराम से खड़े रहो सोने चांदी कीट गरिया तु कूल कूल काय को फुदक रहा है चुप-चप खड़ा रहे ना वो मुझे ललकार कर गया है उसे मैं देख लूँगा तो यह आख रहे हो ज़रा दिखाओ धाछ कौन है बतायों नह suspension के सामने आकर जायराज कौन है पूच रहा है अल और अम कि ए ऐसा चालू सुआ चल्ञुचीज काते हो ग्या बढ़ यह और सर हैं फ़ाय कौन मीं ए B यह यह रहता था ना वहाँ पर एक जैराज रहता था काला सा मोटा सा तकड़ा मूच वाला पहलवान तुम को देख कर लगता है कि तुमको एड्स के पेशेंट हो मैं एड्स पेशेंट ही हूँ तेरी मा को जेल भीजवाने वाला मैं ही हूँ सर इज़स से उसको वहां से छुड़वा दो सर मैं उसे अपने साथ ले जाओंगा आपने लाल बत्ती का नाम तो सुनाई होगा न मैं वहां जगे दिलाओंगा ये बात मेरे यहां कही होती न तो तुम्हारा सर शरीर से अलग कर देता साल के 365 दिन मैं तेरे जैसे भौकने वालों की लाशे अपने हाथों से गिराते रहता हूँ भरे हुए तबिले में एकदम छुपकर बैटे हो सर तुम्हें सिर्फ एड़ी नहीं बहुत सारे बीमारी यहां जकर लेंगी यहां फिर कोई डॉक्टर भी तुम्हारा इलाज नहीं कर पाएगा प्लीज टेक कियर ओफ यूर रोग ऑके बाए सर एक और बात सर कहना भूल बिलता हूँ हां वाइजर तुम्हारे भाई को एड़ से रहे समाल के रखना भाई आपको सच में एड़्स हो गया है कर दिल में अच्छी सोच है और काम में नियत है फिर भी कुछ कर नहीं पा रहे हो यहां न्याय और कानून की कोई कीमत नहीं है यह है आपका वन लाइन स्टेट्मेंट सही है न अगर ऐसा सोच के मैंने इस्तिफा दे दिया तो समाज मुझे दरपोक के नाम से पुखारेगा भगवान बड़ा है सर यहां समाज और सरकार दोनों मरने की स्टेज पर हैं सर सर एक छोटी सी गलती हमें बहुत महेंगी पड़ सकती है और कानून वालों को ये बात शोभा नहीं देती एक अपाहिज और अंधे माबाप के बेटे को बीज सडक पर छोड़ने जैसी बात हो गई है हमारे स्टेट की सर सीम और उसकी गैंग ने गुनाह किया है अरेस्ट करो सर मैं चलता हूँ थैंक यू और सम्थिंग सब्सक्राइब है पता नहीं यह उस घर का बेटा है भी या नहीं चाहे जो कुछ भी हो है इस डाइनमाइट क्यों बे हस क्यों रहा है आंधी तूफान तुम जैसे कच्ड़े को उड़ा के ले जाएगा यही मैं सोच रहा था लेकिन उपर वाला फिलाल यह नहीं चाहता क्या पुलिस टेशन जाना है गया तू सीम से लेकर सारे वी आईपी को धमकी दे रहा है आ तो चाल अंदर वो मेरी जगा है तेरी जगा वो है कौन है रहे तू क्यों बे तुझे भड़काने वाली वी आईपी ने बताया नहीं किया कि मैं कौन हूं क्यों रहे पुलिस को रॉब दिखाता है रॉब का दूसरा नाम है यह शिवा यह देश यहां की जंता सुरक्षित है तो हमारी वजह से पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंग वो राश्ट्रगीत अगर पवित्र है तो हम लोगों की वजह से खाकी वाले को हिस्ट्री सिखाएगा कौन सी खाकी बे कौन है पुलिस कौन है यहां का पुलिस तू है तू है आईडी दिखा आईडी दिखा तेरा तू है कैसा आईडी तू पुलिस ऑफिसर है यह सबूत देने के लिए एक आईडी होता है कमिने कौन है तू मैं पुलिस वाला हूं तू ने खाकी पहनी है फिर भी तू पुलिस नहीं है मैंने खाकी नहीं पहनी है फिर भी मैं पुलिस हो शिवा यान मैं अपने अंतरात्मा की शपत लेता हूँ मिस्टर शिवा, नथिंग टू वरे डिपार्टमेंट आपके साथ है वे इल आलवेज सपोर्ट यो गुड़ लग माई बॉई, आल दे बेस थैंक यू सर्व वाट मिस्टर नर्सई गौड़ा के एस पेस स्टेट पुलिस सर्विस या फिर स्टेट पिम्प सर्विस है मुझसे जबान मत चला आज तरी मरदान की निकल जाएगी ऐसी तरी हालत करूँगा मैं कर दो तरी है अएम अपीर नहां दो अपया है ठाभी दोग बहाँ है तो प्लुद से हुआ हैं अचनल अवड़ा जाल आप सबस्ट आप से दिर ड्साओाइबॶिया अवլची खाभ प्लुद से लुझते हैं कर दो दो पा कर दो दो कर दो झाल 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 आप पर ये आरोप है कि आपने पुलिस वालों को मारा और पुलिस टेशन में ताला लगाने का भी इल्जाम है लेकिन उससे पहले आई नेड़ फेवर क्या है? इस कोट में आये हुए कांता राजजी और उनका बेटा धंदराज और उन बेटों से बढ़कर जैराज इन तीनों को अभी इसी वक्त अरेस्ट करने का ओर्डर पास होना चाहिए मैं जो बात करने जा रहा हूं उसका मकसद यहां सारे लोगों को पता है अभी आपको इस अदालत में सच्चा ही जाननी है तो अभी इसी वक्त इन तीनों को अरेस्ट करना होगा कोट से बाहर नहीं जाने दिन इस केज को कहां से शुरू करूँ यह पता नहीं था मैडम लेकिन आज मुझे इस कटगरे में खड़े करके इन लोगों ने अपनी समाधे खुद ही बना ली है अपने पैरों पे कुलहाडी मार के यहाना दिस इस कंटेम्ट अप कोट अदालत में खड़े होकर तुम अदालत को ही चैलेंज कर रहे हो ऐसे ही समझी कमिशनर, ये स्यूर अपना है कमिशनर, उसे चुपचाप बैटने को बोलो ओर्डर, ओर्डर, ओर्डर है क्या भौँक रही है तू, क्या भौँक रही है बैट, बैट जाओ, कोट, कोट, जस्टिस, कोट, जुडिश अरी को क्या बच्चे का के समझाए फ्रेज बोलो क्या बात है मैंने पुलिस वालों पर हाथ उठाया ऐसा कह रहे है कमिशनर से मेरा पहला सवाल है वो पुलिस वाले कौन है नर्साई गौड़ा, योर ओनर वो नर्साई गौड़ा नहीं है नर्सिंग यातव है, योर ओनर विट योर पर्मिशन, प्लीज येस, वही, वही नर्सिंग याद आओ महराश्टा से तड़ी पार हुआ एक गुंटा चहराज की वज़े से सीम से परीचय हुआ और उसी चहराज ने उसका नर्साई गौड़ा के नाम से नाम करन किया फिर इस चहराज के धंद्य में कोई छोटी सी प्रॉब्लम ना आए इसलिए बेग पुलिस आइडी बनाने की अलाबा एक नया पुलिस स्टेशन भी बना दिया ये है पुलिस रिकार्ड 1963 से एस्टाबलिश हुआ BCP बैंगलोर सीटी पुलिस उस जमाने से लेकर अब तक KSRP करनाटक स्रेट रिजव पुलिस D.A.R. इस्टिक आम पुलिस C.A.R. सिटी आंट पुलिस S.T.F. स्पेशल टास्पोर्स K.A.R. M.P. करनाटक आम ड्रिजव माउंटेट पुलिस C.A.R. P. कोस्टल सिक्यारिटी पुलिस G.A.R. P. गवर्मेंट रेलवे पुलिस वहां से लेकर यहां सब की डेट आफ बर्थ डेट आफ रिटार्मेंट, डेट आफ डेथ इसमें आपके सामने लैप्टॉप में है Now answer to me, my friends Nursing या तो आलियास Nursing गोड़ा कौन से बैच में पास होकर आया है ज़रा आप बताने का कश्ट करेंगे कमिशनर सर्थ नहीं चाहिए किसी को भी नहीं चाहिए कोई भी जीए या कोई भी मरे Income बस income चाहिए यही human mentality है अगर ऐसा समाज रहेगा तो नरसाई गोड़ा जैसे लोग नकली पुलिस भी बनेंगे शिरेख रिशन ने कहा है अंजाने में की हुई गलती कर्म नहीं है एक बार नरसाई गोड़ा के पुलिस स्टेशन जाकर आएंगे चलेंगी Sure क्या है यह हां यहां कुछ तो गडबड हुई है यह मेरे आँखों के सामने दिख रहा है लेकिन वो एक फेक पुलिस वाला है उसके लिए तुम्हें और सबूत जुटाने होंगे लेकिन यह जगह टूप्लिकेट पुलिस टेशन है इसका तुम्हारे पास कोई एविडेंस है अच्छा सवाल पुछा है मेडम प्लीज कम मेडम प्लीज पुलिस टेशन का काम खत्म होने के बाद अपने सी एम इन सारी चीजों को बहुत ही सुरक्षित तरीके से रखते आ रहे हैं डियोब्लिकेट स्टैंप पेपर इतने में ही इतना शौग हो गई मेडम और भहुत कुछ है मेडम आपको पता है या नहीं पता धन्दराज गजेंद्र गड़ा एक बड़ा ड्रग एडिक्ट है अपने सी एम की छत्र चाया में चलने वाले दूसरे ये गलत कारणा में ड्रग माफिया चलिए मेडम डॉक्टर को ही भगवान मानते हैं गरीबों को मार कर उनकी आँखे लीवर किड्नी निकाल कर औरगन माफिया चल रहा है मेडम बिकज आफ नागराज के जेंद्र गड़ा काला धन रखकर अपने देश की आर्थिक स्थिति को बिगाड़ने वाले उन लोगों में से एक अपना सीम भी है मेडम ये देखिए ये है उसके काले कारणा में आईए मेडम ना कमी ने कहीं के इससे भी बड़ी काली हैं ना क्यों मेडम ऐसे क्यों देख रही है आप स्टेशन से अंदर गई थी लेकिन चेराज के अड़े से बाहर आई हैं यही है हमारा सिस्टम राजनीती को नेताओं को देश को आगे बढ़ाने के लिए प्लान बनाईए उनका तो दिमाग चलता है नहीं लेकिन ऐसी चीजें बराबर सूचती हैं नरसी है यादव कहां है कमिशनर इस राजन का मुख्य मंत्री और उसका बेटा और ये गुंडा जैराज इन तीनों ने मिलकर तुम्हारा नाम बदलने में मदद की इसके अलावा राजन में जो भी घटनाई हुई है इसके जिम्मेदा तूम हो क्या या अपरात तुम कुबूल करते हो महाराष्टर से तड़ी पार होकर तुम यहां आए हो क्या तुम वहां के माफिया से जुड़े हो जी तिगराई पेट में रहने वाली उस माता को पहचानते हो ना तुम हाँ सर और उनके बेटे विश्नु के मौत के बारे में तुम क्या जानते हो ट्रिम्रेटेटे पारे में तुम का जाए हो झाल झाल तुम जाओ यहां से, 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 जाओ यहां अगर मैं मर गया तो मेरी मां भी मर चाहीगी राइचा मैं आपके पहार पड़ता हूं मैं अपनी गलती मानता हूं बहाइच्राहिITY में और मेरी हर्द यहाँ से हम कहीं दूर चले जाएँगे भाई।大家都 दूर चले जाएंगे मैं आपके आगे हाथ जड़ता हूं भाई भाई प्लीज भाई मैं पैर पड़ता हूं माफ करतो भाई गरम खुन है अंजाने में मुझसे घलती हो गई लेकिन इसके आगे ख्याल रखोंगा भाई उस लड़की को कुछ मत करना उसको कुछ पता नहीं है कि आप है बैभाई जर लग रहा है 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 हम आ यह कर दो चक्रण शुझे खुंआ है कि यह तो ऑल बोतु आँ पोटु अब बोतु अच ज़से आप है जिस कमीने को हम ताकत से नहीं जीत पाते, उसे हम डस लेते हैं इस सुनहरी नागिन से तुम्हारी नस में अंग अंग में, तुम्हारे दिल में इस लिए जटका लगाना बेटा इसलिए ऐसे लोगों को हम खत्म कर देते हैं अरे पागल तुझे तेरी मान ने सौ बार समझाया कि मेरे पीछे मत आ, मेरा विश्वास मत कर, मेरा रंगरूप देखकर मा की बाते ना सुनकर तो यहां तक चला आया, बेटा विश्णूर। बेटा, तू उसके पिछे नहीं जाएगा ना, नहीं जाओंगा मा, तू सिर्फ कहता है, वो लड़की कहां है, थैंक यू शीवा, मेडम, इट वाउस माइ ड्यूटी मेडम, ड्यूटी तो सब लोग करते हैं, मैं भी कर रही हूं, लेकिन, जो हमें पता नहीं था, वो तुम् मैडम, इस गाओं मेरी मां आशू बाहर ही है, न्याय की देवी भी आशू बाहर ही है, कानून के सिपाही की आखों में भी आशू है, हमारी भारत माता की आखों में आशू है, पूरी दुनिया के औरतों की आखों में आशू है, तो हमारा समाज के प्रतिक कुछ तो फर्ज पंदा है इस संसार के लिए मैंने छोटी से सिम्मेदारी नी भाई है फॉर्मिलेटी इस एकम्प्लिटेड मेडम वी कें टेक इंटू तू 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 हलो मेरी पवित्र मात्र भूमी इस गुनाहों के दल्दल में थस चुकी है लैंड ऑफ डिवाइन लौ उसका में कमीनों ने मजाग बना दिया मेडम वाट अपेंड हमें जड़ा खूल के बताईए फेक करशी फेक डॉक्यमेंट्स फेक पोली स्टेशन इसके अलावा इन लोगा अगर मेरी न्याय देवी इतनी ही पवित्र है तो उस डुपलिकेट कोट में खड़ी होकर इस केस का फाइनल जज्जमेंट दे सकती है क्या इसा चैलेंज कर रहा हो मुझे इतनी ताकत है क्या एए कहां है तेरा वो डुपलिकेट हाई कोट बता कमी ने वेलकाम इस डुपलिकेट कोट में आज सब का फैसला होगा जैसा इस कमीने पुलिस वाले ने कहा था हम पॉलिटीशियन कुछ लोगों के चेहरे पर टेंशन देखकर उसका फाइदा उठाते हैं ये तुम्हारा सुप्रीम कोट सेशन कोट हाई कोट नहीं है ये धनराज गजेंदर का कोट है जब से मैंने अपनी आखें खोली है आज तक मेरे बाप ने भी मुझसे इस तरीके से कभी बात नहीं की है याद रखो मेडम इस वक्त यहां का राजा मैं हूँ ना कि तुम्हारे सामने बैठा ये बेवकूफ मुझे बाहर जाने के लिए कह रही हो सर मरने के बाद भी मेरी लाश अपनी रौब दिखाएगी यहां पर मैं किसी को भी बहस करने का मौका नहीं देता सीधा फैसला सुनाता हूँ और ऐसा करने से मुझे भगवान भी नहीं रोक सकता है मुझे एक राक्षस ही समझो अपनी सोच और अपने काम से पूरा राक्षस मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मेरा सामराज्य किसी की चिता पर बन रहा है या फिर किसी की कबर पर गरीबों का खून मेरे लिए ठीक वैसा ही है जैसे बाजार में बिकता हुआ मिनरल वाटर इस देश का एक भी आदमी मेरे रहते सुकून से नहीं रहने पाएगा मेरी हुकूमत का सिर्फ एक ही वसूल है इंडिया इस फॉर से इस देश की निलामी होके रहेगी यहां के हर मर्द को मैं लाचार और निकमा बना के रहूंगा और इस देश की हर एक औरत को मैं कोटे पर बिठा दूंगा सभी पावर्फुल आदमियों को पावर पहुचाने वाला मेम स्विच हूँ मैं और तु नया नया खाकी पहन के मुझे धमकी देने आया है तुझे क्या लगा मैं डर जाऊंगा यह डुपलिकेट पुलिस इदर आना इदर आ आज तु खाकी वर्दी में ऐसा लग रहा है जैसे तु कोई कच्रा ढोने वाला हो इस खाकी वर्दी की पावर दिखा के तु स्रीराम बनने की कोशिश कर रहा पर तुझे बचाने वाला सिर्फ एक ही आदमी है और वो है मेरो बेटा आज इसने मेरे खून को हद से ज्यादा खौला दिया है इसकी पहनी हुई खाकी वर्दी से मेरी खादी जलकर राख हो जाए उससे पहले ही इसका बलिदान देना होगा मुझे इस शेहर में जिसने भी उची आवास की उसे अब तक मौत के घाट हमने ही उतारा है करते हैं अब तू हमें सबक सिखाएगा राम राज्य लाने की बात करें हो परियम कैसे होने देंगे हमारे खांदान की कोई स्टैचू नहीं नाई कोई रोड है नाई किसी गली या गार्डन का नाम है एक सचू लगाने के लिए कहीं भी जगा निहीं चोडही जा देखो राजकुमारण विष्णो शक्ती रोड साही रोड हमारे लिए हर एक वगवन हमारे राइट में रहता है और एक हमारे लेट में रहता है हमारी मर्जी के खिलाफ है हाँ पर एक पत्ता तक नहीं हिल पाता है रामायन महाभारत भगवत गीता रहने से या पढ़ने से इस देश का उधार नहीं हो जाता तेरा पती मर गया है विद्वा है तू कुम कुम लगा कर तू खुद को सुहागन समस्ती है क्या लोक फॉर मी एवरी सेकेंड इस मिलियन यह वाइट कॉलर्स यू नो हम सो इंफ्लेंशियल अगर मैं इस वक्त चाहूं तो इस न्याय की देवी के साथ तुझे भी बाजार में बेख कूँ कान खोल कर सुन ले कमीने तुझ जैसे राजनेता की भौकने से इस देश का समविधा नहीं बदल सकता तुझ जैसे कमीने को जनम देने वाले माबापको बीच रास्ने में हलाल कर देना चाहिए ताकि इस देश पे कोई आस्मा सके मुख बन रख तू यहां से पैर बाहर रखेगा तभी तो न्याए देवता के साथ मुझे बेचेगा कान खोल के सुन ले अगर तू असली मर्द है तो यहां से बाहर निकल के दिखा लॉक दोर अगरत के माथे पे लगने वाला सिंदुर सौभागी की निशानी है लेकिन तुम जैसे मर्द हमारा नजीब नहीं बनल सकते एक माँ एक बच्चे को नौ महीने तक पेट में पालती है उसे जनम देते वक्त इतने दर्द सहती हो तुम अपना को मर्द कहते हो शिवा इस कमीने की एक एक शब्द से मेरी मा से लेकर इस धर्ती मा तक संस्कृति और सभ्यता सब कुछ अपवित्र हो चुका है मेरे देश का कानून भी अपवित्र हो चुका है और इस कानून को पवित्र रखने के लिए इन्हें छोड़ना बद बेटा अपने मरे हुए बाई की आत्मा की शान्ती के लिए और तेरी मा की कोख में लगी हुई इस आग को बुजाने के लिए इसका खून बहाद है खून बहाद है खून बहाद है जो अपने वर्दी वालों को तुने अपने घर का जाडू लगाने वाला समझ के रखाए क्या इंसानियत के दुश्मन और धर्ती पर बोज बने वे ऐसे सीम की राज्य को ज़रूरत नहीं है कमीने ओरत की आचल में लिप्टा है राश्ट का फ्लाग पूरे हिंदुस्तान में अगर नहीं लिप्टा है तो वह है मर्द का सर समझ गया तुम जैसे देज त्रोहियों को तो सीधे कोली से उड़ा देना चाहिए इंडिया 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 औरत के माथे का सिंदूर तुम लोगों के लिए खून का सैलाब है क्योंकि सिंदूर की कीमत तुम लोग नहीं जानते आज इनका खून बहेगा अपना कलेजा अपने हाथ में ले लो डर गया क्या डर गया क्या इंडिया को तुम लोग अपना नहीं समझते हैं हम इंडियन्स कमजोर लगते हैं क्या तु चाहे कितनों की भी जान ले ले एक बात तु कान खोल के सुन ले मेरे भाई की ताकत के आगे कोई नहीं जीत पाएगा कौन सी ताकत कौन सा भाई तेरा सब कुछ बेग है! सब कुछ तेरी मा कूँ ने पता नहीं तेरा बाप कॉँ ने पता नहीं तेरी खांदान का कुछ पता नहीं है तुम जैसे लोगों की वज़े से आज हमारा देश बतनाम है मच्चों के दूच से लिकर स्कूल में मिलने वाले सेटिफिकेट तक जनता की नौकरी, बाजार, इंस्टिटीशन, डॉक्टर, कामकाज, कोट, पुलिस टेशन, डॉक्यमेंट्स, करनसी, मेडिसेन, सब कुछ तु और तेरे मरे हुए बाप का खून, सब कुछ भेक, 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 सब कुछ डूब्लिकेट तु जैसे खचर को खोड़े के रेस में उतारा जाए तो मैं असली खोड़ा बनकर हर बाजी जीतूँगा और तुझे पनिश्मेंट दे कर रहूंगा आज तुझे पता चलेगा कि कानून होता है तु इस धर्ती का सबसे गंदा किड़ा है, जो इस धर्ती को खोकला कर रहा है लेकिन आज तेरे खूल से ये धर्ती पमित्र हो जाएगी इसे मा के नाम का अच्छी मालूम नहीं, उसके मुझे मा का नाम सुनकर संस्कृती, कला, साहित्य, जन्ता, जीवन, सबका रेप करने का आयोब लगना चाहिए कमिश्णर, सरकस के रिंग मास्टर के इशारे पे नाचने वाले जानवर नहीं है हम कहा कैसे इंसाफ और हिफाज़त करनी चाहिए, कहा टंडे की अवाज और कहा भूट की अवाज सरकार की दी हुई गन हमेशा हमारे पास रहती है राजनीती सब के लिए मेडिसिन नहीं है, कानून मा है, राजनीती बाप है मैं सिर्फ अपनी मा की बात सुनता हूँ, मा जब कहती है तभी मैं अपने बाप को पहचानता हूँ इस औरत को धर्ती पर पूजा जाता है, उसी औरत को तुम लोग हवस का शिकार बनाते हो, उसके सिंदुर की कोई कीमत नहीं है तुम जैसे लोगों को तुमको बचपन से पालने पोसने वाली भी औरत ही है, लेकिन तुम लोग शराप के नशे में उसी की इज़त लूटते हो, तुम जैसे लोगों को तुम मार ही डालना चाहिए तुम्हारे बचपन से तुम्हारे बड़े होने तक, तुम्हारी गॉड फादर जो होती है, वो तुम्हारी मा होती है, तुम्हारी लिए अपने जान पर खेलकर तुम्हारी जान बचाती है, ने चारी खुद भूकी रहती है, लेकिन तुम्हारा पेट भरती है, और उसी हुआ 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 है हुआ हुआ है साथ रंगों से रंगे इस देश में खाकी का रंग सर्वश्रेश्ट है हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हम सबका है और तुझ जैसे शैतान को नरक में भेजने वाले यम्राज भी हम ही है मा तुम कानून की रखवाली हो भले ही तुम्हारी आँखों पर पट्टी है लेकिन हम तुम्हारी संतान है अंधेरे में रोशनी लाएंगे और अंधेरे को दूर करेंगे अंधेरे को दूर करेंगे